तो स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं part two of operating research, जिसके नोट्स आपको मिलेंगे यहाँ पे। अब तो Scope और एप्लीकेशंस इसमें कवर होने वाली हैं, दोनों का एग्जैक्ट मीनिंग ही है सेम वैसे। तो अगर आपको इसके नोट्स चाहिए या फिर इसके अलावा हैंड रिटन नोट्स चाहिए किसी भी कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो आप मेरे Telegram चैनल से ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अब दोस्तों Scope और एप्लीकेशन यानी कौन सा एरिया कवर करता है Operation Research, यानी Operation Research के बारे में अगर आपने मेरी पार्ट वन की वीडियो देख ली है तो ठीक है, नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको पता है मीनिंग, तो अब इसका Scope यानी इसका एरिया कौन-कौन सा है जो ये कवर करता है। तो सबसे पहला जो एरिया है, अगर हम बात करें एग्रीकल्चर की, तो आजकल की पॉपुलेशन बढ़ रही है जिसके कारण बहुत सी प्रॉब्लम्स खड़ी हो रही हैं। तो उनमें से एक प्रॉब्लम है optimum allocation of land to a variety of crops as per the climate condition, कि लैंड की जो वैरायटीज़ ऑफ क्रॉप्स उसमें हम लगाते हैं उसकी एलोकेशन कैसे करें क्लाइमेट कंडीशन के अकॉर्डिंग। और साथ में आ जाता है कि optimum distribution of water from numerous resources, कि वाटर की डिस्ट्रीब्यूशन हम डिफरेंट डिफरेंट रिसोर्सेज से कैसे करें। तो इन दो तीन प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, बेस्ट पॉलिसीज़ को बनाते हैं। तो बेस्ट पॉलिसीज़ या इन सब का सोल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए अगर हम बात करें ओ आर की, तो ओ आर भी क्या था, बेस्ट सॉल्यूशंस या बेस्ट प्रॉब्लम टू सोल्यूशन हम पहुंच सकते हैं इस टेक्निक की मदद से। तो एग्रीकल्चर में अगर ये प्रॉब्लम्स खड़ी हो गई हैं तो आपकी कौन मदद करने वाला है यहाँ पे, दैट इज़ ओ आर। यानी Operation Research एक ऐसी टेक्निक है जो यहाँ पे आपको मदद करेगी आपके डिसीजंस लेने में, आपको मदद मैथमेटिकली वे में ये मदद करेगी। तो दूसरा अब आता है आपके सामने इंडस्ट्री। तो, तो इंडस्ट्री के केस में अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या लिखा है, mostly industries make decisions on past basis and hence chances of serious loss happen. तो कई बार पास्ट एक्सपीरियंसेस के बेस पे अगर हम या पास्ट बेसिस के ऊपर अगर हम अपने डिसीजंस लेने शुरू कर दें तो कहीं ना कहीं सीरियस लॉस होने के खतरा रहता ही रहता है। तो उस खतरे को कंपेंसेट कौन करता है, हमारी ओ आर टेक्निक्स। यानी ओ आर की जो टेक्निक्स हैं वो आपकी इस चीज़ में मदद करती हैं। इसलिए कहा गया है कि industry director in deciding optimum distribution of several limited resources like man, machine, material etcetera to reach optimum decision. Optimumly decisions लेने के लिए किसके रिगार्डिंग, जितने भी हमारे पास रिसोर्सेज हैं उन सब के रिगार्डिंग अगर हम ये डिसीजंस लेना चाहते हैं तो हमारी कौन मदद करने वाला है, O R, that is operation research techniques. तो Operation Research का यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा रोल है कि इंडस्ट्रीज़ में अगर आपको हेल्प चाहिए, कंपेंसेशन चाहिए, तो आपको कौन देने वाला है, ओ आर।
तो यहाँ तक अब आपको दो स्कोप तो इसके पता चले गए। अब हम बात करते हैं कि तीसरी एप्लीकेशन इसकी क्या है या तीसरा स्कोप इसका क्या है। तो इन प्रोडक्शन मैनेजमेंट, तो प्रोडक्शन के केस में या प्रोडक्शन मैनेजमेंट के केस में भी O R it's too much helpful. How a production manager can utilize O R techniques to calculate the number and size of items to be produced. यानी जो प्रोडक्शन मैनेजर है वो अपनी यूटिलाइजेशन के लिए क्या करता है, ओ आर टेक्निक्स को यूज़ करने के लिए क्या कैलकुलेट करता है, the number and the size of items. Number और साइज जो हमने प्रोड्यूस किए हैं आज जितने भी वो देखेंगे। In scheduling and sequencing the production machines, मतलब हम शेड्यूल करेंगे अपनी मशीन्स को और इसके साथ साथ सीक्वेंस में अपनी प्रोडक्शन मशीन्स को लेकर आएंगे, जो ज़रूरी है पहले अदरवाइज़ बाद में। In computing the optimum product mix, इसके रिगार्डिंग भी हम ओ आर टेक्निक्स को आगे हेल्पफुल बना सकते हैं कि अगर हमने ऑप्टिमम प्रोडक्ट मिक्स को कैलकुलेट करना है तो ईजी हो जाएगा। और इसके अलावा अगर हम बात करें to choose, locate and design the sites, तो प्रोडक्शन प्लान्स के डिज़ाइन या साइट्स को भी क्या करने के लिए, चूज़ करने के लिए ये मदद करता है। तो प्रोडक्शन मैनेजर भी यहाँ पे, यानी प्रोडक्शन मैनेजमेंट का केस अगर ओ आर टेक्निक्स के रिलेटेड लगाया जाए तो पूरा हो गया। इन पर्सोनल मैनेजमेंट अगर हम बात करें अब, तो यहाँ पे ओ आर टेक्निक्स कैसे यूटिलाइज की जा सकती हैं, तो अगर हम इस केस में ओ आर टेक्निक को यूज़ करें तो कैसे कर सकते हैं, to appoint highly suitable person, minimum salary के ऊपर हम अपना हाईली सुटेबल पर्सन आसानी से लगा सकते हैं। हम बेस्ट एज पता कर सकते हैं मैनेजमेंट के एम्प्लॉयज़ यानी एम्प्लॉयज़ जो काम कर रहे हैं उनकी, और number of persons appointed in full time basis when the over over workload is seasonal. Workload workload अगर सीजनल है उस केस में नंबर ऑफ पर्सन्स कितने एम्प्लॉय किए गए हैं एज अ फुल टाइम, हम उसके बारे में भी देख सकते हैं। तो there are three types, there are three ways या फिर इन पर्सनल मैनेजमेंट आप कैसे ओ आर टेक्निक्स को ईजिली यूज़ कर सकते हो, उसके लिए ये पॉइंट्स आपके सामने हैं, जिसमें आपको पहले बता दिया गया कि सुटेबल पर्सन यानी अपॉइंट अगर हम करना चाहते हैं तो आपकी मदद हो जाएगी। इसके अलावा आपके दो और पॉइंट्स हैं, देख सकते हो आसानी से। अब चार पॉइंट्स आपके सामने निकल गए। अब इसके बाद वाला जो पॉइंट है दैट इज कॉल्ड मार्केटिंग। जितने भी डिपार्टमेंट है सब में आ जाएगा ये, कोई इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली। अब मार्केटिंग के केस में अगर हम बात करें तो where to allocate the product for sale so that the total cost of transportation is set to be minimum. O R technique आपकी मदद कहाँ पे करता है इन मार्केटिंग के केस में, वो प्रोडक्ट की एलोकेशन कर देता है जो सेल के लिए जाने वाली है, ताकि जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो कम से कम हो जाए। हो गया आपके लिए फ़ायदा। The minimum per unit sale price, the size of minimum sale unit price आपको पता चल जाता है इसके मदद से। जो साइज ऑफ स्टॉक है वो कितना होना चाहिए, फ्यूचर की डिमांड कितनी होनी चाहिए उसके बारे में।
How to choose the best advertising media with respect to cost and time. Time और कॉस्ट को देखते हुए कौन सा बेस्ट एडवर्टाइजिंग मीडिया आप यूज़ कर सकते हो, इसके अलावा और भी कई चीज़ें। और how, when and what to buy the minimum likely cost. Minimum likely cost यानी कम से कम कॉस्ट के ऊपर आप क्या, कैसे और कब खरीद सकते हो, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है मार्केटिंग के अंदर। अगर आप ओवर टेक्निक यूज़ कर रहे हो तो आपको यहाँ पे क्या पता चल गया कि कब, कैसे और कहाँ पे आपने कितना पैसा कम से कम लगा के चीज़ खरीद लेनी है। तो इजी हो गया, सेल करने के लिए मदद हो गई, खरीद खरीदने के लिए मदद हो गई। तो इजी वे में आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे यूज़ कर सकते हो अपना टेक्निक को। एल आई सी के केस में भी क्या है, ओ आर आपको मदद करता है क्या डिसाइड करने के लिए, what should be the premium rate, क्या प्रीमियम रेट होगा पॉलिसीज़ के रेंज के अंदर अंदर। यानी अगर आप पॉलिसीज़ का इस्तेमाल कर रहे हो तो क्या रेंज होगी प्रीमियम रेट की, क्या रेंज रखनी चाहिए, और how well the profit could be allocated in case of profit policies. Profit policies के केस में प्रॉफिट को कैसे कैलकुलेट करें, ओ आर बता देता है। तो जैसे जैसे आप आगे पढ़ेंगे तो आपके पास क्या आते जाएंगे, सम्स आते जाएंगे इस चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए, तो हो जाएगा। तो पार्ट टू में आपको स्कोप एंड एप्लीकेबिलिटी पता लग गया, नोट्स आपके सामने हो गए ख़त्म। तो आज के लिए इतना ही है दोस्तों। वीडियो लग आपको समझ आ गई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कहीं पे प्रॉब्लम है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो। और नोट्स के लिए आपको पता है आपके लिए Telegram चैनल खुला है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों आज के लिए इतना ही है। वीडियो अच्छी लगी है, समझ आ गई है तो ज़रूर आप Like share and subscribe करके ही जाना। आज के लिए इतना ही, thank you very much.